Hello and welcome to TV का PATAKA. यहाँ पर हम आपको देते हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार से जुड़ी हर खबर। दोस्तों, सीरियल गुम है किसी के प्यार में में अब आप सभी को देखने को मिलेगा बहुत ही बड़े वाला ट्विस्ट, क्योंकि वापस आ रही है कोई और नहीं बल्कि ईशा, वो भी ईशान की ज़िंदगी में। जी हाँ, ईशा और ईशान को अब एक करने वाली है सवी। सभी को एहसास हो गया है कि ईशान भोसले परिवार में पला बड़ा ज़रूर है, लेकिन कहीं ना कहीं वो अंश तो ईशा मैम का ही है। और ऐसे में सभी ने एक बहुत बड़ा ड्रामा कर दिया है, जिसकी वजह से ईशा को आना ही पड़ा और ईशान से मिलना ही पड़ा। क्या किया है सभी ने ऐसा, किस तरह से मिलवाया है दोनों को, चलिए हम आपको पूरी खबर इस रिपोर्ट में बताएँगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को आप दबा दें। दोस्तों, अब यहाँ पर सभी ईशान के दिल में ईशा के लिए प्यार को जगाने वाली है और ऐसे में सभी कॉलेज से फ़ोन करेगी अपनी ईशा मैम को और ईशा मैम को फ़ोन पर यह कह के वो डरा देगी कि ईशा मैम आप जल्दी से भोसले इंस्टीट्यूट किसी भी तरह करके आ जाइए, क्योंकि ईशान सर की तबीयत खराब हो चुकी है, काफ़ी ज़्यादा खराब है। तो मैंने सोचा मैं आपको बता दूं। ईशा आप देखेगी ना ता वो फटाफट से पुणे के लिए निकल जाएगी, जिससे वो भोसले इंस्टीट्यूट अपने बेटे, अपने बाड़ा, अपने ईशान के पास पहुंच सके। तो वहां पर दूसरी ओर अब वो ईशान से भी बड़ी बात बोलेगी और वो ये बोलती हुई नजर आएगी कि ईशा मैम पुणे आ रही थी मुझसे मिलने के लिए, लेकिन अचानक से उनके साथ बड़ा हादसा हो गया। उनकी गाड़ी आ रही थी लेकिन रास्ते में उनकी गाड़ी के ऊपर कुछ गुंडों ने अटैक कर दिया है और ईशा मैम बुरी तरह से जख्मी हो गई हैं, घायल हो गई हैं और मैं अपनी जख्मी मैम यानी कि ईशा मैम के पास जा रही हूँ सर, मेरे को वहाँ पहुँचना जल्दी जल्दी से जल्दी वहाँ पर पहुँचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे वहाँ पर बस पहुँचना है क्योंकि किसी तरह से मुझे अपनी ईशा मैम को हॉस्पिटल में एडमिट करना है। ये सुनकर ईशान के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल जाएगी और वो ये कहने वाला है कि सभी तुम अकेली नहीं जाओगी, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। और ईशान सभी के साथ जाएगा ईशा के पास। और यहाँ पर ईशा को तो ये लग रहा होगा कि ईशान को चोट लगी है और ऐसे में अब सभी ईशान और ईशा को कुछ समय ऐसा देने वाली है जिसमें वो दोनों एक दूसरे को देखकर हैरान होंगे, खुश भी होंगे कि दोनों को कुछ नहीं हुआ और गाड़ी में बैठकर दोनों काफ़ी देर तक बात करके अपने डिफरेंसेस को सॉर्ट आउट करने वाले हैं। शो में आने वाला है सबसे बड़ा ट्विस्ट। कितने एक्साइटेड हैं आप, कमेंट्स में आप ज़रूर लिखें। वीडियो को आप लाइक और शेयर करना ना भूलें।